हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप सब बढ़िया होंगे। आज हम आपकी नाइन्थ क्लास की गणित की Worksheet no 61 करने वाले हैं, जो कि 4 जनवरी के लिए। यहाँ सभी बच्चे अपना नाम लिखेंगे, यहाँ अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। और बेटा हमारा चैप्टर चल रहा था चतुर्भुज, जो कि एनसीईआरटी का 8वां चैप्टर है। आवश्यक पूर्व ज्ञान कहता है चतुर्भुज की समझ। हम यह समझ चुके हैं कि किसी समांतर चतुर्भुज का एक विकर्ण उसे दो सर्वांगसम त्रिभुजों में विभाजित करता है। हमने बेटा कल जो Worksheet थी उसमें पढ़ा था कि अगर कोई भी समांतर चतुर्भुज है उसमें कोई विकर्ण खींच देते हैं हम, तो इस तरह जो दो त्रिभुज बनते हैं, दोनों त्रिभुज क्या होते हैं, सर्वांगसम होते हैं। कहता दी गई आकृति में ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है। दिख रहा है आपको ए बी सी डी समांतर चतुर्भुज है। ए सी इसका एक विकर्ण है, ये भी आपको दिख रहा है कि ए सी क्या है जी, इसका एक विकर्ण है। तथा त्रिभुज ए बी सी, ये जो त्रिभुज है आपका ए बी सी बेटा, ठीक है, और त्रिभुज सी डी ए, ये जो त्रिभुज है सी डी ए, ये दोनों त्रिभुज क्या हैं आपके, सर्वांगसम हैं, ठीक है। इसलिए त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज सी डी ए की संगत भुजाएँ और कोण भी बराबर होंगे, क्योंकि त्रिभुज सर्वांगसम हो गए हैं तो इनकी भुजाएँ और कोण क्या होंगे, बराबर होंगे। अब हम कह सकते हैं कि ए बी बराबर किसके होगा बेटा, सी डी के। ए बी बराबर किसके होगा, सी डी के, और बी सी बराबर किसके होगा, ए डी के, ठीक है, यही लिखा है, बी सी बराबर ए डी। एक समांतर चतुर्भुज में सम्मुख भुजाएँ क्या होती हैं, क्योंकि बराबर होती हैं। अब और क्या होगा बेटा, कोण 5 बराबर 6 भी होगा। आप देखिए कोण 5 किधर है आपका, कोण 5 आपका ये रहा और कोण 6 आपका ये रहा, सॉरी 5 आपका ये है और 6 आपका ये है, ठीक है। ये दोनों कोण आपके क्या हैं जी, बराबर होंगे, एकांतर कोण होंगे। और 3 बराबर, ये बेटा 3 है कोण और ये कोण 4 है, ठीक है, ये भी एकांतर कोण है, ये भी बराबर होंगे। उसके बाद हम कहते हैं 2 बराबर होगा 1 के, ये कोण 1 है और ये कोण 2 है, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण। हम ये जानते हैं कि समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। अब महत्वपूर्ण बिंदु पर आते हैं बेटा, हमने क्या सीखा है जी, देखिए कहता है अगर किसी चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएँ, भुजाओं के दोनों युग बराबर हैं, कोई भी चतुर्भुज है और उसकी सम्मुख भुजाओं के दोनों युग बराबर हैं, तो वह अवश्य ही क्या होगा, समांतर चतुर्भुज होगा। यानी कि अगर पी क्यू बराबर दे रखा है एस आर के और क्यू आर बराबर दे रखा है पी एस के, तो हम ये कह देंगे कि क्या ये जरूरी है इस चतुर्भुज के लिए कि समांतर चतुर्भुज ही होगा।
तो पी क्यू आर एस एक अवश्य एक समांतर चतुर्भुज है। कहता है अगर, दूसरा पॉइंट है, अगर किसी चतुर्भुज के सम्मुख कोण बराबर हो जाए तो वह भी अवश्य क्या होगा, समांतर चतुर्भुज होगा। ठीक है जी, जैसे कि एक बराबर हो जाए दो के और तीन बराबर हो जाए कोण चार के, तो अवश्य ही क्या होगा, ये समांतर चतुर्भुज होगा। यही लिखा बेटा, एक बराबर हो जाए दो के, तीन बराबर हो चार के, तो अवश्य ही क्या होगा, वो एक समांतर चतुर्भुज होया। ठीक है, अब तो हम कह सकते हैं कि एम एन ओ पी क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है। अब वो कहता है अभ्यास कीजिए। ठीक है, एक आपको कहता है रिक्त स्थान में सही उत्तर को लिखिए। कह रखा उसने कि ई एफ जी एच एक समांतर चतुर्भुज है। ये आपको दिखाई दे रहा है ई एफ जी एच क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है। तो पहले पॉइंट में उसने कहा कि त्रिभुज ई एफ एच, विकर्ण आपको एच एफ दिखाई दे रहा है, E F H, E F H जो है वो सर्वांगसम होगा किसके, जी एच एफ के। किसके बेटा, जी एच एफ के। ठीक है, तो लिख दीजिए कि त्रिभुज सर्वांगसम है किसके, त्रिभुज जी एच एफ के। ठीक है, इस तरह से आपका पहला पॉइंट हो जाएगा। अब देखिए दूसरा क्या कहता है, ई एफ, इसके अंदर ई एफ बेटा किसके बराबर होगा, अगर ये समांतर चतुर्भुज है तो ई एफ बराबर होगा हमारा एच जी के, ई एफ बराबर होगा एच जी, और एफ जी किसके बराबर होगा बेटा, एफ जी बराबर होगा एच ई के, किसके, एच ई के। ठीक है, अच्छा जी, अब तीसरा पॉइंट देखते हैं बेटा। तीसरे में कहता है कोण H E F, H E F ये वाला कोण बेटा, तो ये किसके बराबर होगा, एफ जी एच के, किसके, कोण एफ जी एच के, क्योंकि हम जानते हैं कि समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं। ये एफ है बेटा, ठीक है, एफ जी एच कोण बना देंगे आप एफ जी एच। उसके बाद बेटा E H G, E H G ये वाला बेटा, ई एच जी किसके बराबर होगा, इस कोण के बराबर होगा जी एफ ई के, ये बराबर होगा कोण जी एफ ई के। ठीक है बेटा, ई एच जी बराबर होगा जी एफ ई के। उसके बाद देखते हैं बेटा चौथा और आखिरी पार्ट है इसका, ई एच एफ, आपको दिखाई दे रहा है ई एच एफ, ये कौन बेटा, ई एच एफ, ये बराबर किसके होगा बेटा, जी एफ एच के बराबर होगा, क्योंकि एकांतर कोण होंगे। जी कोण बराबर होगा जी जी बेटा एफ और एच, जी एफ एच के, ठीक है। और अगर हम बात करें एच जी एच एफ की, जी एच एफ ये बेटा जी एच एफ ये बराबर होगा किसके, इसके, ये क्या है ई एफ एच, ये बराबर होगा कौन, ई एफ एच के। इस तरह से बेटा आपकी Worksheet पूरी होगी। उम्मीद करते हैं आपको अच्छे समझ में आ गई होगी। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना। तो मिलते हैं बेटा आपसे अगली वीडियो में।